Cricket Ki Bamchak is presented by HowZat in association with 5paisa.com.
नमस्कार, The Lallantop देख रहे हैं आप, मैं हूं गरिमा। संजू सैमसन के Rajasthan Royals ने IPL 2021 के सेकेंड लेग की शुरुआत जीत के साथ की है। Rajasthan Royals ने बेहद रोमांचक मुकाबले में पंजाब किंग्स को दो रन से हरा दिया है। अब टीम पॉइंट्स टेबल में पांचवें नंबर पर आ गई है। मैच के बाद पंजाब किंग्स के कप्तान KL Rahul ने इस हार पर बात की है। उन्होंने कहा कि इस हार को पचा पाना बहुत मुश्किल है। मैच में जीतती दिख रही पंजाब किंग्स को आखिरी ओवर में Rajasthan Royals के हाथों हार का सामना करना पड़ा। इस पर बात करते हुए KL Rahul ने कहा, इस हार को पचा पाना बहुत मुश्किल है। हमें ये देखने की जरूरत है कि हम दबाव को बेहतर तरीके से कैसे संभाल सकते हैं। ये खेल में बेस्ट टीमों के साथ हुआ है। ये स्वीकारना कठिन है कि आपने अपनी पिछली गलतियों से नहीं सीखा है। हमने पहले छह ओवर में अच्छी लेंथ से गेंदबाजी की। दुर्भाग्य है कि बल्ले के किनारों से लगकर निकली गेंदों ने हमसे ये जीत दूर कर दी, लेकिन हमने गेंद से इस मैच में अच्छी वापसी की थी। मैच में क्या हुआ? IPL 2021 के बत्तीसवें मैच में पंजाब किंग्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था। बल्लेबाजी करने उतरी Rajasthan Royals ने एक सौ पचासी रन बोर्ड पर टांग दिए थे। टीम के लिए यशस्वी जायसवाल ने उनचास रन, महिपाल लोमरोर ने तैंतालीस रन और एवन लुइस ने छत्तीस रनों की शानदार पारियां खेली थी। वहीं पंजाब के लिए अर्शदीप सिंह ने पांच विकेट झटके थे। जीत के लिए एक सौ छियासी रनों का लक्ष्य लेकर मैदान पर उतरी पंजाब की टीम 20 ओवरों में एक सौ तिरासी रन ही बना पाई। टीम के लिए मयंक अग्रवाल ने सबसे ज्यादा सड़सठ, KL Rahul ने उनचास और निकोलस पूरन ने बत्तीस रनों की पारी खेली। उन्नीसवें ओवर तक मैच में जीतती नजर आ रही पंजाब किंग्स ने आखिरी ओवर में मैच गंवा दिया। यूपी के पेसर कार्तिक त्यागी ने आखिरी ओवर में सिर्फ एक रन देते हुए दो विकेट निकाले और राजस्थान को हारा हुआ मैच जिता दिया। हालांकि इस हार में भी राहुल के लिए खुशखबरी है। अपनी उनचास रन की पारी की बदौलत राहुल अब शिखर धवन के साथ जॉइंट रूप में Orange Cap holder बन गए हैं। दोनों बल्लेबाजों के नाम इस सीजन में तीन सौ अस्सी रन है। अब जाते जाते एक काम की बात, 5Paisa app से अब निवेश करना और भी आसान है। पांच मिनट में डीमैट अकाउंट बनाएं और पाए research tools, investment advice, zero percent brokerage और बीस रुपए पर ट्रेड पर। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं गरिमा, कैमरे के पीछे हैं राशिद। स्पोर्ट्स की खबरों के लिए आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।